काफ़ी सारी ऐसी डिमांड आ रही थी हमारे किसान भाइयों की कि हमारे जो पशु हैं वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा वीकनेस आ गई है और वो उठने बैठने में दिक्कत कर रहे हैं। जो दुधारू एनिमल है वो काफ़ी कम दूध दे रहे हैं। तो ऐसे हमें क्या कंडीशंस अपनानी चाहिए, क्या हम ऐसा इलाज करें अपने पशुओं का कि वो चारा भी ठीक से खाए, दूध भी ठीक से दे और उठने बैठने में भी किसी तरह की उनको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो गाइज़ ये जो दिक्कत है ये आपकी गाय, भैंस, भेड़, बकरी सभी एनिमल्स में हमें देखने को मिलती है। लेकिन हमारी गाय और भैंस में ये जो कंडीशन है ये ठंड के समय में थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन अगर आपके पशु में है तो आपको क्या करना चाहिए उसका मैं आपको पूरा ट्रीटमेंट यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। कौन से आपको injection, bolus, medicine, syrup, calcium वगैरह, टॉनिक वगैरह यूज़ में लाने चाहिए, तो वो पूरा मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और इसी तरह की प्रैक्टिकल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो गाइस देखिए, ये जो आप कटड़ी देख रहे हैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर, इसकी भी सेम टू सेम वही कंडीशन है जो कि आप लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है। इसमें फ़र्क इतना है कि ये सिर्फ दूध नहीं देती है क्योंकि अभी इसकी इंसेमिनेशन नहीं हुई है। तो इसमें जो प्रॉब्लम हमें देखने को मिली है, अभी इसका जो हमारे किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। तो गाइज़ आपके जो पशु में सबसे जो मेन दिक्कत होती है वो ये है कि आप टाइम टू टाइम, समय समय पर अपने पशु की डिवर्मिंग ही नहीं कराते हैं। जो पशु के पेट के अंदर कीड़े होते हैं, वॉर्म्स होते हैं, काफ़ी सारे होते हैं, नीमेटोडस, ट्रिमेटोडस, सिस्टोडस, इस तरह के ये जो होते हैं कई पशु के पेट में होते हैं, लीवर में होते हैं। तो ये जो होते हैं ये आपके पशु की जो ग्रोथ है उसको रोकते हैं। अब जब आप पशु की डिवर्मिंग नहीं कराते हैं तो ये क्या करते हैं कि पशु का खून चूसते हैं, ठीक है। आपका जो भी खाता है एनिमल वो अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है। जिस तरह से आप उसको दाना मिश्रण देते हैं उसके जो मोटे मोटे दाने होते हैं वो गोबर के रूप में उसी तरह से निकलते रहते हैं। और यहाँ पे दूसरी बात यह है कि पशु को स्किन के बाहर से भी जो जूँ और चीचड़ होते हैं, ठीक है, जूँ और चीचड़ हो गए, वो भी आपके पशु का खून काफ़ी ज़्यादा चूसते हैं। इससे होता क्या है कि आपका जो पशु है उसको आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, वो एनीमिया की कंडीशन में चला जाता है। ये जो कंडीशन है गाइस ये यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इसमें मैं आपको पूरा विवरण दूंगा। क्या होता है कि जब ब्लड में जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उनका जो नॉर्मल कंडीशन होती है वो कम हो जाती है, यानी कि वो नॉर्मल से भी कम हो जाते हैं, तो पशु में हो जाती है खून की कमी, जिसे हम एनीमिक कंडीशन कहते हैं। और सबसे ज़्यादा ये होती है आपके पशु का खून लॉस होने से, और इस तरह के जो वर्म्स होते हैं, जू चीचड़ होते हैं, पेट के अंदर कीड़े होते हैं, वो जो होते हैं वो पशु का खून चूस लेते हैं। ये तो हो गई एक डिवर्मिंग वाली कंडीशन, ठीक है। और कई बार दूसरी जो कंडीशन है, कई बार पशु में चोट वगैरह भी लग जाती है या सर्जरी वगैरह, कुछ ऐसी कंडीशन जिससे कि आपके जो पशु का जो ब्लड है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से लॉस होता है। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे रोग होते हैं जो कि किसान भाई को पता ही नहीं है कि उसके पशु में है। जैसे गाइस, मैं जैसे आपको बता रहा हूँ कि जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उनमें जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो कम हो जाते हैं। वो कैसे हो जाते हैं, आपने देखा होगा पशु में प्रोटोजोल जो बीमारियां होती हैं, प्रोटोजोआ जो जनित रोग होते हैं, जैसे पशु में हो गया बबेसियोसिस, एनाप्लाज्मोसिस, थाइलेरियोसिस, ट्राइपेनोसोमियासिस, ठीक है। ये जितनी भी प्रोटोजोल बीमारियां हैं इनकी वजह से आपके जो पशु जो पेशाब करता है और पेशाब में जो है वो इनमें से कुछ एक बीमारियां हैं जिनमें पेशाब के साथ ब्लड भी आता है। किसान भाई को इस बात का अनुभूति नहीं हो पाती है, तो इस वजह से भी आपका जो पशु है वो कमजोरी का शिकार होता है, वीकनेस का शिकार होता है। और फिर धीरे धीरे यही कंडीशन जब लास्ट स्टेज में चली जाती है तो फिर आपका जो एनिमल है वो कोलैप्स कर जाता है। इसके अलावा दूसरा कारण मैंने आपको ये बता दिया है शल्य चिकित्सा के माध्यम से, जैसे कि आ, किसी भी जैसे हुकवर्म हो गए, हीमोकोनिस हो गए, फैसियोलोसिस हो गए, इस तरह के जो वॉर्म्स होते हैं जो कि पशु के पेट में या फिर पशु के लीवर में पाए जाते हैं, जो कि पशु का खून चूसते हैं, जूं चीचड़ वगैरह वो। तीसरी सबसे मेन जो कारण होता है वो होता है पशु में पोषक तत्वों की कमी ब्लड में हो जाती है। पोषक की तत्वों की कमी, जैसे पशु में कहने का मतलब ये है कि पशु में कॉपर की कमी हो गई, कोबाल्ट की कमी हो गई, आयरन की कमी हो गई, potassium, folic acid, vitamins, minerals, calcium, ठीक है। ये जितनी भी कंडीशंस है इन सभी की जब आपके एनिमल में कमी हो जाती है और ब्लड लॉस उसमें हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में भी आपके पशु में वीकनेस का शिकार होता है, उठने बैठने में दिक्कत करता है और चारा कम खाता है। और एनीमिक कंडीशन अगर आप डायग्नोस करना चाहते हैं तो सबसे बेहतरीन जो तरीका है उसकी आप आइज़ के ऊपर जब जाएंगे तो जो आइज़ है वो बिल्कुल वाइटिश होगी, ठीक है, वाइट हो जाएगी और सफ़ेद हो जाएगी। जब सफ़ेद हो जाएगी तो आप समझ लेना कि आपका जो एनिमल है वो एनीमिक कंडीशन में है, उसमें ब्लड की कमी हो गई है। उसके बाद क्या होगा कि मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं, पशु की जो रेस्पिरेशन रेट है, हार्ट रेट है, पल्स रेट है और टेम्परेचर वगैरह वो नॉर्मल और नॉर्मल से कम होने लगता है। ये सभी कंडीशंस होती हैं। और सबसे मेन दिक्कत है कि चारा खाना भी पशु कम कर देता है और उठने बैठने में प्रॉब्लम आती है। और रही बात जैसे ये दूसरी जो बड़ी वाली कटरी आपने देखी, वो तो ऐसी सभी जो कंडीशन होगी उसमें ना आपका पशु हीट में आएगा, ना टीका लेगा, और जो प्रेग्नेंट पशु है वो भी उस तरह से नहीं होगा। अगर दुधारू पशु है तो दूध कम देगा। ये जितनी भी कंडीशंस बताई, ये प्रेग्नेंट एनिमल के लिए, नॉन प्रेग्नेंट एनिमल के लिए, छोटे काफ के लिए, भेड़ बकरियों के लिए, हर एक जो स्पीसीज़ है हमारी लाइव स्टॉक की, उसके लिए काफ़ी ख़तरनाक होती है। तो इन सभी का जो ट्रीटमेंट है वो हमें क्या करना चाहिए? तो सबसे पहला जो हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है वो है हमें पशु में डीवर्मिंग करानी है, ठीक है। तो आप अपने नियर बाय पशु चिकित्सक के अनुसार अपने छोटे पशुओं में, बड़े पशुओं में डीवर्मिंग करा सकते हैं। जैसे मैं बड़ी कटरी की बात करूं तो उसमें हम जो प्रेग्नेंट है या फिर नॉन प्रेग्नेंट है, हम जो फेनबेंडाजोल बोलस आती है तीन ग्राम की, उससे हमें अपने पशु की डीवर्मिंग करानी है सुबह के टाइम भूखे पेट, और दोबारा से हमें चौदह दिन के बाद रिपीट करनी है। या तो आप ये वाली चीज़ इस्तेमाल में ला सकते हैं, या फिर दूसरा आप पशु में आइवरमेक्टिन इंजेक्शन आता है, आइवरमेक्टिन साल्ट करके, जो कि 50 किलो बॉडी वेट पर एक एम एल लगाया जाता है सबकट रूट से, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों में से आप किसी एक का ही इस्तेमाल करें और अपने नियर बाई पशु चिकित्सक से ही करवाएं, ठीक है। वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ आपको नॉलेज देना है, तो इन दोनों में से आप किसी भी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे लवारों के लिए अलग मेडिसिन होती है, भेड़ बकरियों के लिए अलग होती है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन जो फर्स्ट काम होगा वो होगा डीवर्मिंग का, ठीक है। डीवर्मिंग हमें करानी है। उसके बाद जैसे पशु को भूख नहीं लगती है तो हमें कोई भी liver extract with vitamin B complex का इंजेक्शन, जैसे बी कॉमेल आ गया, बेलामाइल आ गया, वो हमें अपने पशु को देना है, ठीक है। लगातार उसका इस्तेमाल करना है तीन से पाँच दिनों तक, और जो भी आपका नियर बाय पशु चिकित्सक है वो पशु की कंडीशन को देखकर उसका जो डोज है और टाइमिंग है वो आगे पीछे कर सकता है। और तीसरी बात यह है कि अगर पशु में कोई ऐसी बीमारी हो गई है, जैसे पशु में बबेसियोसिस, एनाप्लाज्मोसिस, थैलेरियोसिस या बहुत ही कोई डेफिशिएंसी हो गई कैल्शियम की, मैग्नीशियम की, तो फिर इस तरह की अगर कोई कंडीशन है तो आपको पशु का प्रॉपर ट्रीटमेंट कराना ही पड़ेगा। उसकी जो वीडियो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये मैं आपको एनीमिक कंडीशन की ट्रीटमेंट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा साथियों यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन इंजेक्शन आता है। अगर पशु में एनीमिक कंडीशन है तो वहाँ पर आप अपने पशु को जो है वो ब्लड भी चढ़ा सकते हैं, ठीक है। पशु को खून भी चढ़ाया जा सकता है। नहीं तो एक इंजेक्शन आता है, फेरिटास इंजेक्शन भी आता है, बोलस भी आता है। तो फेरिटास इंजेक्शन और बोलस का भी आप अपने पशु में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे पशु में मिनरल मिक्सचर या पोषक तत्वों की कमी हो गई है तो आप उनको जैसे कॉपर, कोबाल्ट, आयरन की कमी को दूर करने के लिए पशु में खनिज लवण मिश्रण भी दे सकते हैं। बहुत सारे आते हैं मार्केट में, तो आप एक अच्छी और बेहतरीन कंपनी का जो है खनिज लवण मिश्रण ले सकते हैं और वो अपने पशु को आप खिला सकते हैं। और अगर आपके पशु में प्रोटोजोआ के रिगार्डिंग कोई बीमारी है तो उसको आपने जो एंटी प्रोटोजोन ड्रग्स आती हैं उनका भी इस्तेमाल एनिमल में कराना है। तो आप सभी किसान भाइयों से मेरी गुजारिश है कि आप ये सारी चीज़ें अपने नियर बाय वेटनरी हॉस्पिटल में जाकर अपने पशु को चेक कराएं अगर इस तरह की कंडीशंस हैं, और प्रॉपरली इलाज इलाज कराएं। आपके पशु में बहुत ग्रोथ इंक्रीज़ हो जाएगी, ये मेरा मानना है। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नए और फ्रेश वीडियो में। धन्यवाद। फील्ड में गाय, भैंस, भेड़, बकरी, कुत्ते के लिए जितनी भी दवाइयाँ उपयोग में की जाती है उन सभी की पीडीएफ जो है वो आपको मिल जाएगी। ये जो पैटर्न आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं इसी तरह का पूरा पीडीएफ का पैटर्न है, जो कि आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, इस पर आपको व्हाट्सएप या फिर कॉल करना है। और इसका जो मात्र प्राइस है वो दो सौ रुपये है, वो आपको मिल जाएगा पूरा की पूरा पीडीएफ। और अगर आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पर बात करना चाहते हैं किसी भी केस के रिगार्डिंग एमरजेंसी कंडीशन में, तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करें। आपको मेंबरशिप लेनी होगी, उसकी सारी डिटेल आपको व्हाट्सएप या फिर कॉल पर मिल जाएगी।